नमस्कार, आप देख रहे हैं rabg live और मैं हूं आपके साथ नुपुर शर्मा। कुढ़नी विधानसभा उपचुनाव में भाजपा की जीत होने के बावजूद chirag paswan को लेकर एनडीए के तरफ से जिस तरह से कोई ठोस निर्णय नहीं आ रहा है, उसकी वजह से चिराग समर्थकों में आक्रोश का माहौल है। वैसे chirag paswan कुढ़नी में जिस तरह से nitish kumar के खिलाफ हमलावर और तेजस्वी यादव के खिलाफ थोड़े से नर्म नजर आए, उसकी वजह से राजनीतिक जानकार भी उलझन में है। दरअसल कुढ़नी में chirag paswan ने nitish kumar के खिलाफ जमकर हमला बोला, लेकिन उन्होंने तेजस्वी यादव को छोटा भाई कहकर संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने तेजस्वी यादव को सावधान भी किया कि वे जितना जल्दी हो सके जदयू से गठबंधन तोड़ ले। तो यहाँ सवाल यह उठता है कि chirag paswan जदयू के खिलाफ गर्म और राजद के खिलाफ नर्म क्यों दिखे। हालांकि इस पर राजनीतिक जानकारों का कहना है कि chirag paswan अब मंझे हुए नेता बन गए हैं और अब वह सोच समझकर राजनीति कर रहे हैं। जानकारों का यह भी कहना है कि भाजपा अभी तक सिर्फ chirag paswan का इस्तेमाल कर रही है। लोगों के अनुसार chirag paswan ने तेजस्वी यादव के खिलाफ नर्म रुख अपनाकर भाजपा के खिलाफ दबाव बनाने की कोशिश की है। दरअसल पशुपति कुमार पारस ने बीते दिनों जिस तरह से यह जताने की कोशिश की थी कि एनडीए में अभी भी उनका दबदबा है, तो चिराग ने भी यह साफ कर दिया कि इस बार भाजपा ने अगर उनसे राजनीति किया तो पार्टी को इसका भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। वैसे भी कुढ़नी विधानसभा में भाजपा की जीत सही मायने में chirag paswan की जीत है, क्योंकि जिस तरह से क्षेत्र में नजदीकी मुकाबला हुआ उसको देखते हुए chirag paswan भाजपा के लिए एक्स फैक्टर साबित हुए। वैसे भी chirag paswan की राजनीतिक ताकत अब किसी सहारे की मोहताज नहीं है। राजनीतिक जानकारों के अनुसार अगर chirag paswan पूरी ताकत के साथ भाजपा और जदयू के खिलाफ उतर जाएं तो उनकी पार्टी भले ही सत्ता में नहीं पहुंचे, लेकिन वह भाजपा और जदयू को भी सत्ता में पहुंचने से रोक सकते हैं। जी हां, इसका एक नमूना bihar विधानसभा चुनाव 2020 में देखने को मिला था, जब chirag paswan अपने दम पर जदयू को bihar के तीसरे नंबर की पार्टी बना दी। वैसे भी राजनीतिक विशेषज्ञों का यह कहना है कि जदयू से गठबंधन टूटने के बाद भाजपा के सामने chirag paswan की ताकत स्वीकार करने के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं बचा है। वहीं उन्होंने तेजस्वी यादव के खिलाफ नर्म रुख अपनाकर भाजपा को सख्त संदेश दे दिया है कि पार्टी जल्द से जल्द कोई निर्णय ले। अब देखना यह है कि chirag paswan कब औपचारिक रूप से एनडीए का हिस्सा बनते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बने रहे हमारे चैनल rabg live के साथ। धन्यवाद।